दोस्तों, गलतियां निकालना, किसी के अंदर अगर कोई कमियों को निकालना है तो ये बहुत इजी होता है और हर कोई इस काम को आसानी से कर सकता है। लेकिन अगर किसी से ये पूछा जाए कि इस गलती को कैसे सुधारा जाए तो किसी के पास कोई जवाब नहीं होता। Hello everyone, welcome back to my channel real life with tuku. कैसे हैं आप लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और सेहतमंद होंगे और आप लगातार मेरी वीडियो के साथ भी बने हुए होंगे। दोस्तों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हाँ, हमें सलाह तो लेनी चाहिए, हम किसी भी चीज की एडवाइस लेते हैं किसी से, लेकिन फर्क ये पड़ता है कि हम सलाह किससे ले रहे हैं। अगर हम जिस इंसान से सलाह ले रहे हैं जिसको उस क्षेत्र के बारे में कुछ नॉलेज है तो हो सकता है हमें कुछ अच्छी एडवाइस मिले, लेकिन जिसे कुछ जानकारी ही नहीं है, जिसे कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, उस इंसान से अगर हम सलाह ले रहे हैं तो उसका हमारे क्या फायदा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस वीडियो से हमें बहुत कुछ सीखने मिलेगा। तो एक मेरा नम्र निवेदन है कि वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक real life with tuku को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए अपने इस चैनल को और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम इस बात को समझते हैं एक कहानी के थ्रू। एक पेंटर था जो बहुत अच्छा पेंटिंग करता था। उसकी जो चित्रकला थी उसकी प्रशंसा पूरे शहर के लोग करते थे। लेकिन एक दिन उसने सोचा कि चलो हम इस अपने मतलब कला में कुछ थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट करें, लेकिन इम्प्रूवमेंट कहाँ करना है इसको जानने के लिए उसने एक बहुत अच्छी पेंटिंग तैयार की और उसे एक चौराहे पे लगा दिया और उसने साथ में एक नोट भी लिख दिया कि अगर जिन्हें इस पेंटिंग में कुछ कमी नजर आती है तो वो वहां पे एक डॉट लगा दे, जिससे वो ये समझ जाएगा कि कहाँ कमी है। और वो चौराहे पे लगा के वो घर आ गया। सुबह जब वो जाकर अपनी पेंटिंग को देखता है तो उसे उसकी पेंटिंग मतलब दिखी ही नहीं, इतने सारे उसमें डॉट लग गए थे कि उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर उसने बनाया क्या है। और उसे बहुत दुख हुआ कि मैं मैं इतना अच्छा पेंटिंग बनाता हूं और लोग मेरी इतनी तारीफ करते हैं, फिर इतनी सारी गलतियां मेरी पेंटिंग में कैसे निकल गई। वो इतना डिप्रेस्ड हो गया कि उसने कहा कि ये चित्रकला मेरे बस की बात नहीं है और उसने अपना ये काम भी छोड़ दिया, मतलब उसने पेंटिंग बनानी छोड़ दी। एक दिन ए, उसका एक दोस्त उससे मिलने के लिए आया और उसने रीजन पूछा कि आखिर उसने ये पेंटिंग क्यों करनी छोड़ दी। तो उसने यही चीज बताया कि मेरी पेंटिंग में इतनी कमियां हैं कि मैं मुझे समझ में नहीं आ रही है कि मैं कहां से इंप्रूवमेंट करूं, इसलिए मैंने ये काम छोड़ दिया है।
उसके फ्रेंड ने उससे कहा कि कोई नहीं, मेरे कहने पे एक बार एक फिर से पेंटिंग बनाओ और चलो उसे चौराहे पे लगाते हैं। उसने बहुत रिक्वेस्ट किया तो उसके दोस्त ने तैयार हुआ और वो एक अच्छा सा पेंटिंग भी तैयार करके उस चौराहे पे उसने फिर से वही पेंटिंग लगाई और वहां पे एक नोट जो लिखना था उसमें अब उसके फ्रेंड ने ये चीज लिखा कि अगर इस पेंटिंग में कोई भी कमी नजर आ रही है तो मुझे वो बता दे कि कहाँ कमी है और उसे करेक्ट करके दिखा दे। ये चीज उसने उस नोट में लिखा। दोस्तों क्या हुआ, सुबह में जब जाके उस पेंटिंग को देखा गया तो उस पेंटिंग में कोई भी कमी नहीं थी। और तो यहाँ पे उसके दोस्त ने उसे समझाया कि ये समझे, गलतियां निकालना, किसी में भी गलतियां निकालना बहुत इजी है, लेकिन गलतियों को सुधारना कैसे है, उस गलती में क्या ऐसी कमी है जिसको हम सही, सही कर सकते हैं, ये चीज बताना किसी के बस की बात नहीं होती है। दोस्तों अक्सर देखिएगा कि अगर हमें किसी की शिकायत करनी होती है तो बहुत पूरा मतलब लिस्ट पड़ा हुआ है कि उसमें ये कमी है, ये कमी है, ये कमी है। आप उसे ये भी तो सिखा सकते हैं कि तुम में ये कमी है तो तुम इस कमी को कैसे दूर करो, ये ज्यादा बेहतर होता है। मान लीजिए कि हम बहुत लोग ऐसे हैं जो पैसे नहीं कमाते हैं या जो पैसे बहुत कम कमाते हैं, उनकी इच्छा होती है कि उनके पास पैसे अच्छे हों ताकि वो अपने घर को, अपने परिवार को अच्छे से चला पाए। लेकिन तो अगर हम उसे राय देते हैं, उन्हें अच्छी सलाह देते हैं कि आप इन पैसे को कैसे कमा सकते हैं या आप इन पैसे को कैसे बचा सकते हैं, तो वो ज्यादा बेहतर होगा। या फिर ये तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं होता है कि हम किसी को बोले कि आओ तुम हमारे पास और हम तुम्हें एक लाख रुपए या पचास हजार रुपए दे देते हैं, आपको कुछ आराम मिलेगा। कितने दिन आराम मिलेगा, कितने दिन वो पैसे चलेंगे? तो ये तो सिखा देना चाहिए ना कि आखिर हम उस पैसे को कैसे बचा सकते हैं, उस पैसे को कैसे हम कमा सकते हैं, ये जानना मेरे ख्याल से ज्यादा जरूरी होगा। दोस्तों अभी हमने एक बात की कि सलाह लेनी चाहिए, ये डिपेंड करता है कि हम किससे सलाह ले रहे हैं। इसका एक और एग्जाम्पल अगर देखे जाए देखा जाए तो महाभारत हमने देखा है। महाभारत में मेंटर का बहुत फर्क पड़ता है। आप देखिए कि पांडव और कौरव दो सेना थी, लेकिन पांडव के मेंटर थे श्री कृष्ण और कौरवों के मेंटर शकुनी। तो आप ये देख रहे हैं महाभारत की कहानी हमारे सामने है कि मेंटर का क्या फर्क पड़ता है। मेंटर अगर सही है तो विजय जरूर मिलती है और मेंटर अगर सही है तो हम जो चाहेंगे वो कर सकते हैं। लेकिन मेंटर ही गलत है, सलाह देने वाला ही गलत है, तो हमारा भला कैसे हो सकता है। लेकिन तय आपको करना है कि आप सलाह किससे ले रहे हैं। इसमें किसी भी तरह की जबरदस्ती नहीं है। आप किससे क्या सीख रहे हैं ये आप पे तय करता है, लेकिन सीखते रहना है।
दोस्तों, यहीं तक की थी आज की वीडियो और इस वीडियो में हमने सीखा कि हमें अपना मेंटर कैसे चुनना चाहिए। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही अनकॉमन टॉपिक है, इसलिए उसकी जानकारी आपके दोस्तों को भी होनी बहुत जरूरी है। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी होगी तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इसके साथ आप मेरे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तों। और फिर मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.